सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। सो स्टूडेंट्स, इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं probability genetics के बारे में। So okay, so probability genetics जिसको नहीं पता है, सो वो सी एस आई आर नेट में है, इसके है ऊपर है वो क्वेश्चन आते हैं। किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं वो हम देखते हैं पहले, फिर बाद में वो समझेंगे how to solve it. Okay, अब जैसे इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाएगा कि इस वाले जिन-, जीनोटाइप दे देंगे तो इस वाले जीनोटाइप का इस वाले जीनोटाइप से क्रॉस करवाएंगे हम। Okay, so capital A small A capital B small B capital C small C capital D small D का इस वाले जीनोटाइप से हम क्रॉस करवाएंगे, तो ये वाली प्रोजेनी बनने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। ओके, सो पर्टिकुलरली यही प्रोजेनी बननी है, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी, इस प्रकार से वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। So how to solve it हम इस वाली वीडियो में देखेंगे इस प्रकार के क्वेश्चन एंड probability genetic के बारे में। अब इसको सोल्व करने के लिए हमें तीन चार बातों का है वो ध्यान रखना होगा। ओके, सो वो क्या है, वो बातें क्या है, जैसे कि होमो क्रॉस होमो का है वो प्रोबेबिलिटी क्या होता है। ओके, ऑलवेज वन ही होता है। Okay, homo, homo cross homo से जो प्रोजेनी है वो होमो ही बनेगी, उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा एक होगी। Okay, for example capital A capital A capital A capital A है, इससे बनने वाली प्रोबे-, प्रोजेनी है वो कैपिटल ए कैपिटल ए ही बनेगी। ओके, इसी तरीके, तरीके से capital, capital A capital A and small A small A, ये भी दोनों होमो ही है, तो इसी से भी है capital A small ए एक ही प्रकार की प्रो-, प्रोजेनी बनने की प्रोबेबिलिटी इनकी भी एक ही है। सो होमो क्रॉस होमो से जो प्रोजेनी बनती है उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा वन ही होगी। Okay, then homo cross hetero से बनने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, होमो क्रॉस हेट्रो सेकंड है one thing this, second thing ये ध्यान में रखनी है हमें, होमो क्रॉस हेट्रो से प्रोजेनी कौन कौन सी बनती है उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। एक तो इसका, इसका जो गैमेट है वो कैपिटल ए ही बनेगा और इसके ये दो गैमेट अलग-अलग बनेंगे। Okay, so capital A capital A बनेगा एक तो progeny and capital A small A. So इससे जो, जो भी है वो प्रोजेनी में अगर, अ, कैपिटल ए स्मॉल ए का पूछा हो चाहे कैपिटल ए कैपिटल ए का बनने की प्रोबेबिलिटी पूछी हो, हमेशा हाफ होगी। ओके, सो बिकॉज ये बने, बने चाहे ये बने चाहे, सो प्रोबेबिलिटी हमेशा हाफ होगी किसमें, होमो क्रॉस हेट्रो में। Okay, now the main thing is that the third case, in, in third case हम क्रॉस करवाते हैं hetero cross hetero, hetero cross hetero में है वो प्रोबेबिलिटी क्या देखी जाती है, एक तो कैपिटल ए कैपिटल ए आएगा प्रोजेनी में। ओके, And capital A small A आएगा, कैपिटल ए स्मॉल ए आएगा, okay. Then capital A small A एक और आता है, ओके, बिकॉज एक तो कैपिटल ए स्मॉल ए इससे बनेगा and A capital A small A इससे बनेगा and then small A small A. ये ये चार प्रकार के गेमेट बनते हैं इस थर्ड केस में। ये थर्ड केस भी हमें ध्यान में रखना होगा, ठीक है। सो ये तीन केस हमें ध्यान में रखने होते हैं। सो हेट्रो क्रॉस हेट्रो से अब जैसे कि यहाँ पे है वो इस हेट्रो क्रॉस हेट्रो से हमें ये बनने की प्रोबेबिलिटी पूछी है, या फिर capital B small B capital B small B से कैपिटल बी कैपिटल बी बनने की प्रोबेबिलिटी है वो देखनी होती है। सो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, हमेशा एक होती है। हेट्रो क्रॉस हेट्रो में होमो बनने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, हमेशा एक होती है, ओके, वन अपॉन फोर होती है, एक नहीं सॉरी वन अपॉन फोर होगी, ओके, एक नहीं वन अपॉन फोर होगी। उसी प्रकार से हेट्रो क्रॉस हेट्रो में इस वाले होमो की देख लो चाहिए, वन अपॉन फोर होगी, ठीक है, एक में से चार में से एक ही आ रहा है, ठीक है। और लेकिन हेट्रो क्रॉस हेट्रो से हेट्रो बनने की प्रोबेबिलिटी है वो आती है टू अपॉन फोर, ओके, या फिर वन अपॉन टू भी लिख सकते हैं इसको। लेकिन अब जैसे किसी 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 केस में कैपिटल ए डैश कंसेप्ट आ जाता है, ठीक है, सो उसका डैश का कंसेप्ट का मतलब क्या होता है, डैश की जगह हम कैपिटल ए भी ले सकते हैं एंड स्मॉल ए भी ले सकते हैं, ठीक है। अब जैसे कि ए डैश है, इसका मतलब कैपिटल ए कैपिटल ए भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कैपिटल ए स्मॉल भी हो सकता है, कैपिटल ए स्मॉल भी हो सकता है, लेकिन ये नहीं हो, होगा, ठीक है। So capital A dash concept, इसका मतलब ये तीनों हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं आउट ऑफ फोर। सो इसकी प्रोबेबिलिटी ए डैश की प्रोबेबिलिटी हमेशा तीन अनुपात चार होगी, ओके। अब एक तो ये तीन केस आपको याद रखने हैं एंड देन एक रूल होता है and rule and or rule, okay, and rule या फिर और रूल, वो कब लागू होता है, और, और यानी आपको पता है अथवा, ठीक है, अथवा वाला जैसे कि इस वाले कन, ए, ए, डैश वाले कंसेप्ट में अथवा वाला रूल है वो लागू हो रहा है, जैसे कि अथवा यानी कैपिटल ए कैपिटल ए भी बन सकता है और कैपिटल ए स्मॉल ए भी बन सकता है ना। डैश का मतलब यही तो है, कैपिटल ए कैपिटल बी हो, ए भी हो सकता है डैश की जगह, कैपिटल ए स्मॉल ए भी हो सकता है डैश की जगह। अथवा लग रहा है ना, और, और कंसेप्ट लग रहा है ना। सो ओ में और, और ओ पॉजिटिव से कोड से याद रखना, और वाला जो भी कंसेप्ट लगेगा सो उसमें है वो एड हमें करना होगा, ठीक है। सो एंड वाला रूल जब लागू होगा, जब आगे हम देखेंगे एंड वाला रूल कब लागू होता है, ओके, सो उसमें है वो मल्टीप्लाई होगा अपना, ठीक है। सो ओ पॉजिटिव यानी और में और रूल जब भी लागू होगा हमें पॉजिटिव करना होगा। पॉजिटिव कैसे करेंगे, जैसे कि हेट्रो क्रॉस हेट्रो से कैपिटल ए कैपिटल ए की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, वन अपॉन फोर, और, और यानी positive plus capital A small A बनने की प्रोबेबिलिटी क्या थी, हेट्रो क्रॉस हेट्रो से कैपिटल ए स्मॉल ए यानी हेट्रो बनने की प्रोबेबिलिटी क्या थी, वन अपॉन टू थी या फिर टू अपॉन फोर थी, सो टू अपॉन फोर, ठीक है। सो इज इक्वल टू क्या होता है, two plus one three, three plus four, जो कि हमने ऊपर भी यहाँ पे भी देखा था। ये तो हमने फॉर्मूला से देखे हैं, हालांकि ये सीधा भी दिख रहा है कि तीन ही आते हैं, कि ए डैश में तीन ही आते हैं, एक ए, एक ए, एक A, three out of four. Okay, so three out of four आ गया ना, इस वाले रूल, रूल के अकॉर्डिंग भी आता है और ये रूल आगे भी है वो लागू होता है। अब एंड रूल कहाँ लागू होता है, अब, अब हमने इतने जो कंसेप्ट पढ़े हैं, जो सीखे हैं, सो इससे है वो क्वेश्चंस है वो बनने लग जाएंगे। अब क्वेश्चन हम दो तीन क्वेश्चन देखेंगे जिससे आप सभी है वो समझ जाओगे। ओके, अब जैसे ये वाला ही क्वेश्चन देख लेते हैं। सो इससे है अब वो हम प्रोबेबिलिटी इसकी पूरे की है वो कैसे निकालेंगे, ठीक है। सो एक की तो इंडिविजुअल की तो हम निकाल ही लेते हैं कि hetero, hetero cross hetero, hetero, hetero cross hetero से हेट्रो बनने की प्रोबेबिलिटी हमें पता है टू अनुपात टू आउट ऑफ फोर होती है, ओके, या फिर एक अनुपात दो होती है, टू आउट ऑफ फोर होती है। लेकिन हमें तो इस पूरे की पूछी है, इंडिविजुअल की नहीं पूछी है, तो हमें इंडिविजुअल ही लेना है एक बार, ठीक है। सो हेट्रो क्रॉस हेट्रो से क्या बन रहा है, हेट्रो, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होती है, टू अपॉन फोर। एंड ये भी है, यहाँ पे और रूल नहीं है अथवा नहीं है ना, ये साथ में ही है, एंड, एंड रूल लग रहा है। एंड रूल में मैंने क्या बताया था, मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई हेट्रो क्रॉस हेट्रो से होमो बन रहा है यानी वन अपॉन फोर, ठीक है। देन फिर से मल्टीप्लाई, बिकॉज ये इसके बाद में ये बनेगा एंड ये एंड रूल लागू हो रहा है, ठीक है। अब हेट्रो क्रॉस हेट्रो से डैश वाला कंसेप्ट लग रहा है, ठीक है। सो डैश वाला कंसेप्ट है, सो हेट्रो क्रॉस हेट्रो से कैपिटल सी कैपिटल सी भी बन सकता है, डैश, डैश का इसका मतलब कैपिटल सी कैपिटल सी भी बन सकता है। होमो का प्रोबेबिलिटी होता है वन अपॉन फोर प्लस और रूल और क्या हो सकता है, अथवा में कैपिटल सी स्मॉल सी भी हो सकता है, ठीक है। हेट्रो भी हो सकता है, हेट्रो की प्रोबेबिलिटी हमने देखी टू अपॉन फोर, ठीक है। एंड हमने वैसे भी सीधा ही याद रखना है एग्जाम में कि थ्री अनुपात फोर ही होती है डैश का, ठीक है। हेट्रो क्रॉस हेट्रो से जो डैश का वन सिंगल डैश कंसेप्ट आ जाए तो थ्री अपॉन फोर ही होता है, अब बाकी हम रूल से भी निकाल सकते हैं। सो थ्री अपॉन फोर लिख देते हैं यहाँ पे, मल्टीप्लाई ये और एंड ये और रह गया है ना, hetero cross homo, hetero cross homo से हेट्रो बनने की प्रोबेबिलिटी, हेट्रो क्रॉस होमो से हमने सेकंड वाले केस में देखा था कि हेट्रो क्रॉस होमो से है वो ह-, हमेशा जो भी प्रोबेबिलिटी प्रोजेनी होगी उसकी प्रोबेबिलिटी हाफ होगी। Okay, so one upon टू, ओके, हाफ हो गई। अब इसका मल्टीप्लाई हम है वो कर लेंगे, जो भी आंसर आएगा वो हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, सो इसका आंसर निकालने के लिए ये टू अपॉन फोर है, इसको हम वन अपॉन टू भी लिख सकते हैं। ओके, सो ये वन अपॉन फोर है ही, मल्टीप्लाई, सॉरी मल्टीप्लाई है यहाँ पे, है ना, मल्टीप्लाई बाई ये थ्री अपॉन फोर है ही, multiply one upon two. So ऊपर वाले है, ऊपर सिर्फ one, one into one into three into one three ही होता है। ओके, नीचे चार दूनी आठ, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ। Okay, so sixty four, three out of sixty four है वो आंसर आ गया हमारा, ये प्रोबेबिलिटी है। ओके, एक और क्वेश्चन करते हैं। सो इसके, इसके और इसके क्रॉस से ये वाली बनने की प्रोबेबिलिटी आती है three out of sixty four. Okay, so एक और क्वेश्चन करते हैं। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है कि इसके, इसके और इसके क्रॉस से ये वाली प्रोजेनी बनने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी। ओके, सो यहाँ पे क्या है, डबल डैश कंसेप्ट आ गया, ठीक है। सो डबल डैश का मतलब क्या होता है, देखिए capital B capital B small B capital B small B, यानी हेट्रो क्रॉस हेट्रो हो रहा है। और हेट्रो क्रॉस हेट्रो में डबल डैश मतलब हम डबल डैश में कुछ भी ले सकते हैं, कैपिटल बी कैपिटल बी भी ले सकते हैं, कैपिटल बी स्मॉल बी भी ले सकते हैं, and small B small B भी ले सकते हैं। ये तो कुछ भी ले सकते हैं, डबल डैश है, कुछ भी दिया नहीं हुआ है, सो चारों ले सकते हैं हम, ठीक है। फोर आउट ऑफ फोर हम कुछ भी ले सकते हैं, सो इसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा वन ही होगी। Okay, because double, double dash है, डबल डैश में हमें कुछ भी ले सकते हो, इसकी प्रोबेबिलिटी वन ही होगी, ठीक है। कुछ भी आ जाओ प्रोबेबिलिटी तो है ही, सो वन ही होगी इसकी प्रोबेबिलिटी होगी। सो डबल डैश में है वो वन होती है। So hetero cross hetero, capital A small A capital A small A, hetero cross hetero से स्मॉल ए स्मॉल ए यानी होमो बन रहा है, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होती है one upon four and multiply इसकी हमने वन निकाल दी डबल डैश की, मल्टीप्लाई बाई इसकी हमने वन निकाल दी। ओके, सो बराबर वन अपॉन फोर अपना आंसर है, ठीक है। सो इसी प्रकार से है वो सारे क्वेश्चन है वो सोल्व हो जाते हैं इसी कंसेप्ट से। ओके, सो एक जैसे कि लूडो की, लूडो में भी एक, एक क्वेश्चन आता है, वो भी हम देख लेते हैं लास्ट। अब एक क्वेश्चन आता है जैसे कि, जैसे कि, आ, दो डाइस होते हैं, डाइस जैसे कि लूडो में जो एक, आ, क्यूब साइज की जो गोटी होती है जिसमें नंबर होते हैं, ओके, सो जिसमें नंबर्स होते हैं एक दो तीन से लेके छः तक होते हैं, सो उसको डाइस बोलते हैं। सो डाइस है वो दो डाइस हम ऐसे उछाल के फेंकते हैं, सो उसमें है वो दोनों के सम, यानी एक, एक में जैसे कि दो आ गए, ठीक है, या फिर एक में है वो तीन आ गया और एक में आ गया छः, तो इस प्रकार से हमें दोनों में सम करके है वो नौ लाने हैं, ठीक है। दो डाइस हमने टू डाइस हमने रन कराई और रन करा के उसका सम हमें लाना है नौ, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि दोनों के सम होके नौ आ जाए, ठीक है। सो इस प्रकार का है वो क्वेश्चन आ सकता है। सो ये कंडीशन है वो किस प्रकार से बन सकती है कि दोनों का सम है वो नौ आ जाए। सो फर्स्ट कंडीशन बन सकती है कि एक में आ जाए पाँच एंड फर्स्ट में, ओके। सो फर्स्ट, तो फर्स्ट फर्स्ट में आ जाए, फर्स्ट डाइस में आ जाए सेकंड पाँच आ जाए एंड सेकंड डाइस में आ जाए अपना चार, तो नौ बन जाएँगे, ओके। एंड सेकंड कंडीशन क्या बनती है, सेकंड कंडीशन एक में छः आ जाए, एक में तीन आ जाए, ओके। थर्ड कंडीशन क्या बनती है, एक में चार आ जाए, एक में पाँच आ जाए, ओके। फोर्थ क्या बनती है, एक में तीन आ जाए, एक में छः आ जाए, ठीक है। तो ये तो ये चार कंडीशन है वो बनती है जिससे है वो सम है वो नौ आ सके, ओके। एंड ये पाँच आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, छः में छः छः होती है, एक से लेके छः होती है, और उसमें से पाँच आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, वन अपॉइंट सिक्स होती है, ओके। सो वन अपॉइंट एक बार आ सकता है छः में से, तो वन अपॉइंट सिक्स होती है, okay, one upon six. So इसकी पाँच आने की, फर्स्ट में पाँच आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, फर्स्ट में पाँच आने की प्रोबेबिलिटी है one upon six, and second में एंड रूल लग रहा है देखो, और दूसरे में क्या होगा, एंड एंड रूल यानी मल्टीप्लाई होगा, मैंने बोला था एंड और, और रूल आपको बताया हुआ है। एंड सेकंड में चार आने की प्रोबेबिलिटी भी वन अपॉइंट सिक्स होगी, so total one upon thirty six, ठीक है। एंड उसी प्रकार से सारे में ऐसा ही होगा बिकॉज छः आने की प्रोबेबिलिटी भी वन अपॉइंट सिक्स ही होती है, एंड दूसरे में तीन आने की प्रोबेबिलिटी वन अपॉइंट सिक्स है। सो ये सारी कंडीशन को मिला के है वो one upon thirty six one, ये चार कंडीशन है वो बन सकती है। सो ये चार कंडीशन में एंड रूल थोड़ी लग रहा है देखो, या तो ये कंडीशन होगी अथवा या और और रूल लग गया ना, या ये कंडीशन होगी और अथवा या ये कंडीशन होगी और अथवा लग, वाला रूल लग रहा है देखो, या ये कंडीशन होगी, ये चार में से वो एक होगी। सो जैसे कि फर्स्ट कंडीशन का प्रोबेबिलिटी था one one upon thirty six, या फिर और रूल लग रहा है यानी पॉजिटिव लगेगा, दूसरी कंडीशन का वन अपॉन थर्टी सिक्स और रूल यानी positive one upon thirty six, चार कंडीशन है positive one upon thirty six. So इसका है वो टोटल हम है वो करेंगे। सो क्या होगा, ऊपर वाले है वो पॉजिटिव ऐड हो जाएँगे, four upon thirty six is equal to वन अपॉन नाइन आंसर आया हमारा, वो आ जाएगा, ठीक है। सो इस वाली, इसमें एंड और और रूल हमने दोनों लगा दिए हैं, ओके। अब हमने इतना पढ़ ही लिया है तो एक थोड़ा छोटा सा एक कंसेप्ट और आता है नेट में कि ऑर्डर एंड अनऑर्डर्ड है उसके लिए, उसके ऊपर है वो क्वेश्चन आते हैं। जैसे कि एक फैमिली है, एक फैमिली में है वो कपल के है वो वो दो लड़के एंड दो लड़कियाँ हुई, तो उसकी है वो प्रोबेबिलिटी, दो लड़के और दो लड़की होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, ठीक है, उस कपल से। सो, उसमें दो कंडीशन बनती है, या एक तो उसमें ऑर्डर दे देंगे, ठीक है, ऑर्डर फिक्स हो, होगा कि ये ऑर्डर में है वो किस प्रकार से बनेगी, या फिर एक दूसरी कंडीशन होती है जिसमें ऑर्डर फिक्स नहीं होता है, ठीक है, ऑर्डर है वो नॉट फिक्स, ठीक है भाई ऑर्डर फिक्स यानी वो बता देंगे, उसमें ऑर्डर फिक्स रहेगा कि पहले लड़का होगा, दूसरी लड़की होगी, तीसरा लड़का होगा, चौथी लड़की होगी, ठीक है। एंड ऑर्डर नॉट फिक्स ये दूसरी वाली कंडीशन में मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने क्वेश्चन बोला कि एक फैमिली के कपल से है वो two boy and two girl होने की है वो प्रोबेबिलिटी है वो पूछ लेंगे, ओके, एग्जाम में। लेकिन दो कंडीशन होती है, एक तो ऑर्डर है वो बता देंगे कि अगर इस प्रकार से भी क्वेश्चन आता है कि ऑर्डर बता देंगे कि फर्स्ट बॉय होगा, ठीक है, फर्स्ट बॉय होगा, सेकंड गर्ल होगी, थर्ड बॉय होगा, फोर्थ बॉय होगी। सो इस वाली कंडीशन में तो सिंपल है, वो एंड रूल लग रहा है, ठीक है, फर्स्ट एंड दूसरी है एंड, तो एंड रूल लग रहा है। सो इसमें तो हम बिकॉज एक बॉय होने की प्रोबेबिलिटी हाफ होती है, ओके, गर्ल होने की भी हाफ हाफ होती है, आप सभी को पता है। सो इसमें तो एंड रूल लग रहा है, अगर सीक्वेंस दे देंगे। सो एंड रूल में हम है सिंपली मल्टीप्लाई है वो करके वो बता देंगे, okay. So one upon sixteen, but the second case is that वो ऑर्डर है वो फिक्स नहीं होगा, ऑर्डर नॉट फिक्स होगा। सो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है अपॉन एस निटा टी निटा क्रो मल्टीप्लाई बाई, सो ये फॉर्मूला होता है, ओके। सो इसमें सो इसमें एन जो होता है कि टोटल जो दो पर्सन या फिर दो थिंग्स है वो आने की प्रोबेबिलिटी पूछे तो टोटल है वो दोनों की कितनी है, जैसे कि टू बॉय है टू गर्ल है तो टोटल हो गए चार, ओके। सो एन वो होता है total, okay. So four neta upon S, S यानी एक फर्स्ट पर्सन या फिर फर्स्ट थिंग आने की प्रोबेबिलिटी, यानी प्रोबेबिलिटी नहीं, फर्स्ट पर्सन वो कितने हैं, ठीक है। जैसे कि बॉय फर्स्ट है, जैसे कि टू, टू आने, टू आने हैं तो वो टू कितने पूछे हैं, दो, सो टू नीटा। सो टी यानी सेकंड पर्सन कितने हैं, टोटल सेकंड पर्सन कितने हैं, ओके। एस यानी फर्स्ट पर्सन कितने हैं टोटल, टी यानी सेकंड कितने पर्सन है, यानी गर्ल है सेकंड तो कितनी है टू, ठीक है।
अब आता है पी। सो पी क्या होता है? पी यानी जो फर्स्ट पर्सन हमने देखा था बॉय, बॉय है फर्स्ट पर्सन, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है? बॉय आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है? हाफ ही होती है, गर्ल की भी हाफ ही होती है। सो हाफ इसकी घात में क्या है? एस, एस हमने देखा दो, बिकॉज बॉय दो है, मल्टीप्लाई बाई क्यू, क्यू का क्यू क्या होता है? जो सेकंड पर्सन कौन है? गर्ल, गर्ल इसकी आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है? हमेशा दो ही होती है, गर्ल की भी एंड बॉय की भी। इसकी घात में गर्ल है कितनी? दो, ठीक है। सो, अगर जैसे कि गर्ल ज़्यादा दे दे कि पाँच गर्ल एंड दो, सो इसमें है वो फॉर्मूला में कस्टमाइजेशन हो जाता है, दो की जगह पाँच ले लेते हैं, यहाँ पे भी दो की जगह पाँच नीटा ले लेते हैं। अब ये जो नीटा है इसका मतलब क्या होता है? जैसे कि फोर नीटा है, इसका मतलब होता है चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, ठीक है, ऐसे सीरीज में चलता जाता है, ठीक है, उसके नीचे, ठीक है। और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं चार गुणा थ्री नीटा, ओके, या चार गु चार गुणा थ्री गुणा टू नीटा, ठीक है। सो इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। सिंपली टू नीटा का मतलब होता है टू इंटू वन, ओके, इसका इनडायरेक्टली टू ही होता है इसका आंसर। सो इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, फोर नीटा यानी four into three into two नीटा ऐसे भी लिख सकते हैं हम, है ना, अपॉन में टू नीटा क्रॉस टू नीटा। सो ये टू से टू ये वाला है वो क्रॉस आउट हो जाएगा, बाकी जैसे ये बचा है। सो इस, इसको सोल्व करें तो four multiply by three twelve upon two into one यानी टू, ओके। सो इधर वन अपॉन हाफ का स्क्वायर होता तो one upon four multiply by one upon four, four multiply by four होता है sixteen, so twelve upon two into one upon sixteen. इसको चार से हम कट करेंगे, फोर चार थ्री बारह, so three, so three upon two multiply by one upon four. So इस प्रकार से हम है वो आंसर ले आते हैं। सो ये आंसर हो जाएगा, ये प्रोबेबिलिटी हो जाएगी, ओके। सो इतना ही था इस वाली वीडियो में। होप कि आपने probability genetics के बारे में सारा कुछ है वो सीख लिया है। सो और भी इस प्रकार की अमेजिंग वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, आपकी इच्छा है। Okay, bye bye.